और जो बीजेपी जेजेपी के कार्यक्रम होते हैं उनका विरोध और गांव बंदी हमें लगातार जारी रखनी है। साथियों, बीजेपी और जेजेपी के कार्यक्रमों का बहिष्कार कर रहे हैं, एक कार्यक्रम तय किया गया है और जैसी हमें सूचना है, हम बीजेपी की साजिश को समझते हुए हम तिरंगा यात्रा का जो एक अगस्त से ये शुरू कर रहे हैं, ये खुद साजिश रचेंगे और फिर गोदी मीडिया के माध्यम से तो बीजेपी के हाडों में बैठ गया। इस जन आंदोलन को बदनाम करने के लिए फिर तिरंगा यात्रा का एक कार्यक्रम तय किया गया है और जैसी हमें सूचना है कि एक अगस्त से भिवानी जिले के लोहारू विधानसभा में कृषि मंत्री जेपी दलाल यहां यात्रा की शुरुआत कर रहे हैं और उसके बाद वो यात्रा 15 अगस्त तक अलग-अलग तिरंगा यात्रा बीजेपी की हरियाणा भर में निकाली जाएंगी। और साथियों, आपको लगातार हम बीजेपी और जेजेपी के कार्यक्रमों का बहिष्कार कर रहे हैं और हमारे बीच में और बीजेपी वालों के बीच में तिरंगा आ रहा था, इसलिए ये बड़ा गंभीर मामला था और इसके ऊपर हमारे संयुक्त किसान मोर्चा के सभी सीनियर नेताओं ने, हरियाणा के सभी संगठनों ने, हरियाणा के सभी किसान नेताओं ने मिलकर के गंभीर चिंतन करते हुए ये फैसला किया है कि हम बीजेपी की साजिश को समय से पहले समझें और उन्होंने पूरे हरियाणा से अपील भी की है, निवेदन भी किया और एक फैसला भी किया है कि हम बीजेपी की साजिश को समझते हुए हम तिरंगा यात्रा का जो एक अगस्त से ये शुरू कर रहे हैं, उस तिरंगा यात्रा का हम कोई भी विरोध नहीं करेंगे। और साथियों, ये वही लोग हैं, 2002 तक आरएसएस के मुख्यालय पर तिरंगा नहीं फहराया जाता था, तिरंगे के नाम पर ये अंग्रेजों की गोदी में जाकर के बैठ गए थे और इनकी, इनकी जो मांग है और इनका जो व्यवहार तिरंगे को लेकर के है, ये तिरंगे को रौंदते हुए आरएसएस और बीजेपी वाले जलाते हुए, इनका इतिहास, इनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है तिरंगे को लेकर के वो जग जाहिर है। लेकिन तिरंगा 132 करोड़ हिंदुस्तानियों की आन बान और शान है और उसके लिए हम कट भी सकते हैं, मिट भी सकते हैं। इसलिए हम किसी भी कीमत पर, संयुक्त किसान मोर्चा का ये फैसला है कि हम किसी भी कीमत पर तिरंगे का अपमान सहन नहीं करेंगे। उस तिरंगा यात्रा में ये खुद साजिश रचेंगे और फिर गोदी मीडिया के माध्यम से तिरंगे को बदनाम करने के आरोप हमारे ऊपर लगाएंगे। तो अंत में यही निवेदन है कि हम इस तिरंगा यात्रा का कोई विरोध हरियाणा में नहीं करेंगे। ये संयुक्त किसान मोर-, मोर्चा का फैसला है। और बाकी जितने भी बीजेपी और जेजेपी के कार्यक्रम होंगे हरियाणा में, वो गांव बंदी भी जारी रहेगी और बीजेपी जेजेपी के सभी घोषित कार्यक्रमों का विरोध भी शांतिपूर्ण तरीके से जारी होगा। और मेरा सबसे निवेदन है, इस वीडियो को शेयर करें और बीजेपी की इस साजिश को फेल करने का काम करें और जो बीजेपी जेजेपी के कार्यक्रम होते हैं उनका विरोध और गांव बंदी हमें लगातार जारी रखनी है साथियों। और मेरा सबसे यह भी निवेदन है कि हम पूरी ताकत आंदोलन के ऊपर लगाएं और जो देश विरोधी भाजपा है और जो किसान विरोधी आरएसएस है और हरियाणा की सरकार है, इसका पर्दाफाश करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान जय किसान। साथियों जय किसान, मैं रवि आजाद। साथियों लगातार पिछले एक दो दिन से हमारे तमाम साथियों के, तमाम हमारे किसान भाइयों के, हमारे सहयोगियों के लगातार फोन मैसेज आ रहे हैं कि बीजेपी ने तिरंगा यात्रा निकालने का ऐलान किया है और आपको ध्यान है कि ऐसी ही एक साजिश 26 जनवरी को आंदोलन को बदनाम करने की तिरंगे के नाम पे रची गई थी। वो साजिश पूरी तरह से फ्लॉप हो चुकी थी। अब दोबारा से दोबारा से इस जन आंदोलन को जो बीजेपी के हाडों में बैठ गया, इस जन आंदोलन को बदनाम करने के लिए फिर तिरंगा यात्रा का एक कार्यक्रम तय किया गया है। और जैसी हमें सूचना है कि 1 अगस्त से भिवानी जिले के लोहारू विधानसभा में कृषि मंत्री जेपी दलाल यहां यात्रा की शुरुआत कर रहे हैं और उसके बाद वो यात्रा 15 अगस्त तक अलग-अलग तिरंगा यात्रा बीजेपी की हरियाणा भर में निकाली जाएंगी। और साथियों आपको लगातार हम बीजेपी और जेजेपी के कार्यक्रमों का बहिष्कार कर रहे हैं और हमारे बीच में और बीजेपी वालों के बीच में तिरंगा आ रहा था, इसलिए ये बड़ा गंभीर मामला था और इसके ऊपर हमारे संयुक्त किसान मोर्चा के सभी सीनियर नेताओं ने, हरियाणा के सभी संगठनों ने, हरियाणा के सभी किसान नेताओं ने मिलकर के गंभीर चिंतन करते हुए ये फैसला किया है कि हम बीजेपी की साजिश को समय से पहले समझें। और उन्होंने पूरे हरियाणा से अपील भी की है, निवेदन भी किया और एक फैसला भी किया है कि हम बीजेपी की साजिश को समझते हुए हम तिरंगा यात्रा का जो 1 अगस्त से ये शुरू कर रहे हैं, उस तिरंगा यात्रा का हम कोई भी विरोध नहीं करेंगे। और साथियों ये वही लोग हैं, 2002 तक आरएसएस के मुख्यालय पर तिरंगा नहीं फहराया जाता था, तिरंगे के नाम पर ये अंग्रेजों की गोदी में जाकर के बैठ गए थे और इनकी, इनकी जो मांग है और इनका जो व्यवहार तिरंगे को लेकर के है, ये तिरंगे को रौंदते हुए आरएसएस और बीजेपी वाले जलाते हुए, इनका इतिहास, इनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है तिरंगे को लेकर के वो जग जाहिर है। लेकिन तिरंगा 132 करोड़ हिंदुस्तानियों की आन बान और शान है और उसके लिए हम कट भी सकते हैं, मिट भी सकते हैं। इसलिए हम किसी भी कीमत पर, संयुक्त किसान मोर्चा का ये फैसला है कि हम किसी भी कीमत पर तिरंगे का अपमान सहन नहीं करेंगे।
ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि देश विदेश से जुड़ी खबरें आप मिस ना करें, क्योंकि कोरोना काल में दो गज दूरी, मास्क है जरूरी। नमस्कार।